खेल हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा। खेल हमें मानसिक और शारीरिक रूप से सक्षम बनाते हैं और जिंदगी में आगे बढ़ने की सीख देते हैं। खेलों ने हमारे भारत देश की विश्व भर में पहचान बनाई है। खेलों में युवाओं को प्रशिक्षण और प्रोत्साहन देने के लिए हमारे देश में विविध खेल संस्थाएं स्थापित की गई हैं। उसी में से एक है Sports Authority of India, Netaji Subhash Western Centre, Gandhinagar, Gujarat.
Rio की प्रिपरेशन यहाँ SAI Gandhinagar में कर रहे हैं और इनके लिए जो चाहिए वो फैसिलिटीज़ हम लोग देने की कोशिश कर रहे हैं। और भारत सरकार की तरफ से ये बहुत ज़्यादा प्राथमिकता दी जा रही है कि डिसेबल खिलाड़ियों को, चूँकि बहुत ज़्यादा उनका परफॉर्मेंस है और बहुत और एबल डिसेबल में बहुत फ़र्क नहीं है, फिर भी हमारे डिसेबल खिलाड़ियों को चाहिए वो व्यवस्था और नहीं की जाती। इसीलिए भारतीय खेल प्राधिकरण जिनका ये मैंडेट है एलीट ट्रेनिंग का, वो एबल का सारे ओलंपिक प्रिपरेशन भारतीय खेल प्राधिकरण करता है, तो गांधीनगर सेंटर को स्पेशली चुना गया है डिसेबल स्पोर्ट्स के लिए और इसीलिए यहाँ पर सारे खिलाड़ी जमा हुए हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि इसी इसी राह पर आने वाले टाइम में भारत सरकार ने हमको नोडल सेंटर के रूप में डिक्लेयर किया है और यहाँ एक नेशनल लेवल का सेंटर बनने जा रहा है, जिसकी हम लोग अभी शुरुआत कर चुके हैं। और आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि एक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर का डिसेबल्स के लिए, खिलाड़ियों के लिए सुसज्जित अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम के साथ, एक्सेसिबिलिटी के साथ ये स्टेट एक सुविधा होने जा रही है, जो बहुत खुशी की बात है गुजरात स्टेट के लिए, भारतीय खेल प्राधिकरण पश्चिम केंद्र गांधीनगर के लिए। Paralympic committee of India functioning नहीं है, उनका फेडरेशन अभी इन ऑर्डर नहीं है, तो ministry of sports and youth affairs ने भारतीय खेल प्राधिकरण को ये दायित्व दिया हुआ है कि हम उस खेल को आगे चलाएं। और पिछले डेढ़ साल से लगातार हम लोग चार पांच खेलों में टीमें बना रहे हैं और भेज रहे हैं और उसका रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है टूर्नामेंट में। तो हम उम्मीद करते हैं कि इस बार ज़्यादा से ज़्यादा एथलीट्स क्वालिफाई करेंगे। उसी तरह स्विमिंग में है, उसी तरह से टेबल टेनिस, बैडमिंटन और पावर लिफ्टिंग। तो ये चार गेमों में हम लोग ओलंपिक में रियो की प्रिपरेशन यहाँ SAI Gandhinagar में कर रहे हैं।
SAI का फोकस इस कैंपस से ओलंपिक एथलीट पैदा करना, बेटर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना, बेटर खाना देना, साइंटिफिक कोचिंग एंड ट्रेनिंग देना। मेरे दो साल के एक्सपीरियंस में मैंने ये पाया कि यहाँ से एथलीट जो परफॉर्म करके गया है उस एथलीट में अच्छी परफॉर्मेंस दी है। एशियाड एज वेल एज अब ओलंपिक में भी हम जैसे एबल में अभी मुझे तो कोई चांस नहीं लगता कि उस लेवल पे हम पहुँच पाएंगे, लेकिन डिसेबल में ज़रूर एक या दो बच्चे, तीन बच्चे भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, भारत के लिए पदक ला सकते हैं। जैसे मैं नाम लूँगा देवेंद्र झाझरिया, संदीप सिंह मान है। इसके बाद गिरीशा है, हाई जंपर्स जो कर्नाटका से बिलोंग करते हैं, सुंदर हैं, जगसीर सिंह हैं और अपने अमित सरोहा हैं, दीपा मलिक है, करम ज्योति हैं। ये सब एथलीट हमारे साथ रहे हैं और हमारे साथ काम किया और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ के रीजनल डायरेक्टर हैं जो डे टू डे एक्टिविटीज़ को सुबह से लेकर के शाम तक हर स्टाफ की, हर कोच की, हर प्लेयर की एक्टिविटीज़ को शाम को रिपोर्ट लेते हैं। उससे एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट हो गया है कि हर कोई लोग, चाहे साउथ का हो, चाहे नॉर्थ का हो, चाहे पंजाब का हो, चाहे बंगाल का हो, चाहे राजस्थान का, हरियाणा का, सब लोग बच्चे यही पैरा वाले चाहते हैं कि यहाँ पे गांधीनगर में कोचिंग कैंप लगाया जाए।
श्री नायडू साहब जो हमारे रीजनल डायरेक्टर हैं, उनकी हेल्प लेने के बाद यहाँ हमें टेबल टेनिस कैंप लिया और उस कैंप को कंडक्ट किया, उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट किया और अब यहाँ लगातार कैंप करने का हमारा प्रयास रहेगा।
हमें उम्मीद है कि इस बार हम 2016 रियो में नया वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करके ओलंपिक में गोल्ड लेके आएंगे। यही हमारा टारगेट है, उसी पे हम अपना प्रिपरेशन कर रहे हैं और हमारी अच्छी प्रिपरेशन चल रही है। यहाँ पर कैंप लगा है, अभी 3 अप्रैल तक है। तो यहाँ के जो अपने डायरेक्टर साहब है रूप कुमार नायडू, वो बहुत ही अच्छे हैं, कोऑपरेटिव है। वो समय समय पर हमें आके पूछते हैं कि किस चीज़ की भी आवश्यकता है तो मुझे बताओ, कोई दिक्कत है तो मुझे बताओ। तो काफ़ी हद तक बहुत ही स्पोर्ट्स के प्रति एक खेल प्रेमी है। समय समय पर खिलाड़ियों को पूछते रहते हैं, खासकर पैरा वालों का बहुत ध्यान रखते हैं।
लुक आफ्टर करने वाला जो हमारा Sports Authority Of India है, उन्होंने इतने मैक्सिमम फैसिलिटी दी है। आज ये जो भी ट्रेनी आते हैं वो खूब खुश होते हैं, उनको खूब सेटिस्फाइड होता है। उनके इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के जो भी फैसिलिटी है वो यहाँ दिया गया है, तो उससे सभी का परफॉर्मेंस एकदम अप रहा है। और जो भी पैरालंपिक के ट्रेनीज आए वो खूब सेटिस्फाइड होके गए और बोलते हैं कि गांधीनगर जैसे सेंटर से आने से हमको काफ़ी बेनिफिट मिला है।
पैरा एथलेटिक जो हमारे पास यहाँ आ रहे हैं, काफ़ी जब नायडू साहब आए तब से यहाँ पे कैंप शुरू हुए हैं और उनकी फैसिलिटीज़ उससे डबल हो गई है। कोचेज़ भी अच्छे आने लगे, इनका ट्रेनिंग शेड्यूल भी काफ़ी हाई हो गया है और फुल फैसिलिटीज़ हमारे तरफ से उनके हिसाब से हम दे रहे हैं।
विशेष करके जो पैरा एथलीट हैं, चाहे थ्रोवर्स हैं, चाहे जंपर्स हैं, चाहे रनर्स हैं, उनका ट्रेनिंग पे सबसे बड़ा हमें ये कंसंट्रेट करना पड़ता है कि ये लोड कितना ले सकता है। हमारा जो एथलेटिक्स में ट्रेनिंग वर्कआउट होता है लोड और रिकवरी पे, अगर हमने इनको आज one and half hour, two and half hour अगर लोड दिया है तो इनको रिकवरी भी डबल चाहिए।
मैं इंडिया के लिए गोल्ड मेडल जीता और वहाँ पे विशेष तौर पे जो हमारे राष्ट्रीय गान की जो धुन बजी वो मेरे लिए सबसे बड़ा था।
I never think the, I am disabled in my mind. I fight the everything is normal now.
I have a lot of dreams. Till I need to go for 2016, I am trying now. If not 2020, definitely I will be there in that.
मैं किसी के ऊपर बोझ नहीं बनना चाहती थी, तो बस वो जो चीज़ थी मेरे अंदर कि मैं एक पॉजिटिव थिंक रखना चाहती थी, तो वो पॉजिटिव थिंक अभी भी मैं बरकरार कर रही हूँ।
ये कंपटीशन है ना, जब मैं पैदा हुआ था उसी समय से शुरू हुआ था, उसी सम-, समय से मैं लड़ रहा हूँ।
खेल रहा हूँ।
मैं जो ठान लेती हूँ मैं करके रहती हूँ।
Don't lose the hope.
ऊंचा गोल रखो आप, पहले होता है नहीं वो दूसरी बात है, पर अगर गोली अगर नीचे रखोगे तो करने का प्रयत्न ही नहीं करोगे।
डिसेबल स्पोर्ट्स जो कि न सिर्फ उसको जीवन देता है, उसके साथ में परिवार को जीवन देता है। जबकि हर पिता माता समझती है कि ये लाइबिलिटी बन गया है, और वो जब मेडल लाता है तो आप अंदाज लगाइए कि उस घर में उसका क्या फीलिंग होता होगा। हर जगह पुरस्कार मिलना जरूरी नहीं है, सिर्फ वो हैंडीकैप बंदा चल रहा है और वो डिस्ट्रिक्ट चैंपियन है, उसको रिकग्निशन मिलता है। तो मैं तो सब लोगों से हाथ जोड़ के ये प्रार्थना करूंगा कि कभी किसी को किसी दौरान में मौका मिले डिसेबल को सपोर्ट करने का। हमारा देश बहुत बड़ा है, हम एक ड्रॉप भी हमने सपोर्ट कर दिया मैं समझता हूँ, और मैसेज सही दिया। मैं एक बंदे का भी मैंने माइंड चेंज करके यदि उसको स्पोर्ट्स में ला लिया और उसका लाइफ बन गया तो मैं समझूंगा मेरा लाइफ सार्थक है।
आने वाले सालों में इस सेंटर को Para Athletes के लिए एक इंटरनेशनल लेवल का नोडल सेंटर बनाने का प्रस्ताव रखा गया है, जहां पर athletics, swimming, power lifting, badminton, table tennis जैसे कई सारे खेलों की उच्च स्तरीय सुविधाएं खिलाड़ियों को प्राप्त होंगी।
मन की बात में प्रधानमंत्री जी ने हर बार ये बात कही है डिसेबल के बारे में, वो सिपाही की बात हो बॉर्डर पे या किसी गांव की बात हो, तो हमने उसी चीज़ को कोशिश की है प्रधानमंत्री और बड़े लोगों के और पॉलिसी डिसीजन ब्यूरोक्रेसी और ऊपर पहुंचाने की कोशिश की है कि ये जो कॉज है ये यूनिक कॉज है, और इस कॉज के लिए जैसे एबल के लिए तो स्पॉन्सरशिप मिली जाती है, और डिसेबल के लिए हम जो चाह रहे हैं कि शुरुआत से हम सेंटर को उस तरह का बनाएं कि जो जहां पर ओलंपिक और वर्ल्ड लेवल की मीट हो सके। और इसमें स्पेशल इंकरेजमेंट हमारे डीजी SAI का है। गुजरात Gandhinagar ये ये सही जगह मैं मानूंगा इसको डेवलप करने के लिए, और मैं उम्मीद करूंगा कि आने वाले टाइम में ये बच्चे जब मेडल लाएंगे तब आप इनकी मान्यता देखेंगे। एशियन गेम में तो हमारे मेडल है ही है, लेकिन ओलंपिक में ये बच्चे जब चार मेडल लाएंगे, तीन से चार मेडल लाएंगे, तब हम मानेंगे कि, कि एबल के मेडल के लिए भी वही स्ट्रगल है, डिसेबल के लिए भी उतना ही है। और कंट्री का ओवरऑल कंट्री का ओवरऑल जो स्टैंडिंग होता है वो एबल और डिसेबल के मेडल क्लब करने के बाद ही कंट्री का स्टैंडिंग होता है ओलंपिक में। तो इनका मेडल ही उतना ही इम्पोर्टेंट है और उतना ही हार्ड वर्क इन्वॉल्व है।
ऐसा कोई वर्ल्ड में टूर्नामेंट नहीं है जो मैंने मेडल नहीं लिया हो, गोल्ड मेडल। स्ट्रगल करना पड़ता है कई जगह, लेकिन इसका मतलब ये नहीं आप मेहनत करेंगे तो रिजल्ट आएगा।
इंडिया की ओर से खेल के इंडिया को गौरव हो ऐसे मेडल्स मैं लाऊं, ऐसा मेरा तमन्ना भी है। और सबसे ज़्यादा मेरा गोल है Olympic.
This is a very good opportunity for the disabled person.
Now I am feel happy. Uh, still we need to go. Still we have a you know miles of distance to reach our goals.
खिलाड़ी को खेलने में इंटरेस्ट रखना चाहिए, बाकी सारी चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं रखना चाहिए। और जिसको खेलना होता है वो खेल के दिखाता है, बाकी सब प्रॉब्लम्स में नहीं भिड़ता है।
मेडल जीतने में कुछ नहीं होता मैं, क्योंकि मेरा बेस्ट परफॉर्मेंस देना है उधर जाके।
मतलब 54 के प्लस डिस्टेंस कवर करना है। 54 मीटर के ऊपर फेंके तो मैं बिल्कुल खुश रहूँगा। अगर मेडल नहीं मिला तो 54 रीच हुआ तो मैं भी बिल्कुल खुश रहूँगा।
खेल सकते हैं, बस आप अपने माइंड पे ध्यान दो कि माइंड से डिसेबल मत हो, बस।
ये सपना भारतीय खेल प्राधिकरण के दायित्व में और यहाँ कार्यरत सभी अधिकारी, कोचेज और सहयोग देने वाले अन्य कई सदस्यों के योगदान से पूरा होगा।
Para athlete के लिए जो ये नोडल सेंटर बनाया जा रहा है, इस नोडल सेंटर में बेटर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे हैं, यहाँ के ट्रेनिंग और ट्रेनिंग के सब इक्विपमेंट्स अवेलेबल्स हैं, जिम अवेलेबल है, साइंटिफिक डॉक्टर्स अवेलेबल हैं, इवन that nutrition और डाइट के लिए अलग से डॉक्टर्स है, फिजियोथेरेपिस्ट है और विशेषकर यहाँ पे ग्राउंड्समैन और जो यहाँ का स्टाफ है वो सब यहाँ पे पॉजिटिव कोऑपरेट करता है। इस सेंटर को डेवलप करने में हमारे भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक डीजी साहब और हमारे रीजनल डायरेक्टर और SAI का पूरा स्टाफ इतना कॉन्शियस, इतना अग्रसर है कि वो चाहता है कि इंडिया में नहीं वर्ल्ड में और एशिया में इस लेवल का सेंटर डेवलप हो जहाँ पे Para athletes को बेटर से बेटर सुविधा मिले, अच्छी से अच्छी ट्रेनिंग मिले।
पैरा के खिलाड़ियों के साथ अगर ईमानदारी के साथ मेहनत करी जाए तो पैरा के खिलाड़ी, जहां हम एबल खिलाड़ी हमें पदक देने में, हिंदुस्तान के लिए तैयार करने में छः साल, छः से आठ साल का टाइम लगता है। मेरा अनुमान है कि पैरा के साथ अगर ईमानदारी के साथ मेहनत करी जाए और उनको प्रॉपर तैयार करा जाए तो दो से चार साल में वो हिंदुस्तान को पदक दे सकते हैं।
जब भी टीम इंडिया की टीम के बाहर जाती है तो यहाँ हमारे गांधीनगर में कैंप होता है और हम उनका इतना ख्याल रखना पड़ता है इनको क्योंकि मेडल्स के प्रोस्पेक्ट होते हैं कि इंडिया के लिए मेडल ले, और इनके खाने पीने में सभी जो उनका डाइट गवर्नमेंट से अप्रूव्ड होता है उनके हिसाब से हमारा मेनू होता है, उसके हिसाब से उनका हम टाइमिंग के हिसाब से, ट्रेनिंग के हिसाब से हम एडजस्ट करते हैं उनका खाना पीना रहना।
So various, uh, machines are there to, uh, for you know, pain and, uh, injury management and, uh, to strengthen up the muscles and to get, uh, get back, uh, uh, the movement and performance as early as possible. Apart from, uh, electrotherapy, we give, we employ exercise therapy in the form of various type of exercise to build up muscle strength, endurance, joint range, uh, your, your body balance, agility, all the aspects are, uh, taken care of.
मैं पैरा एथलेटिक्स खिलाड़ियों की मसाज देता हूँ। उनको दिव्यांग एथलेटिक्स की श्रेणी में आते हैं, वो विशेष प्रकार के खिलाड़ी होते हैं, उनको विशेष प्रकार से मसाज दिया जाता है।
मैं यहाँ ग्राउंड मैन हूँ, चौबीस साल मेरी सर्विस हो गई SAI के अंदर। और ये जो भी ग्राउंड का मेंटेन है वगैरह है, बच्चों का काम है, जो भी सारा ग्राउंड मार्किंग करना, ये करना, इस ग्राउंड को पानी देना, सब कुछ मैं ही संभालता हूँ।
अच्छा खाना है एथलीट के लिए बहुत ज़रूरी है। ये देश के नवरत्न है, क्योंकि ये देश का गौरव ऊंचा करते हैं। यहाँ से कोई भी खिलाड़ी जाएगा विदेश में तो अपने देश का, भारत का बहुत नाम ऊंचा ही होता है।
जो एथलीट हैं उनको कभी ये फील नहीं होने देता हूँ कि वो कभी ये ना सोचे कि हमको कुछ नहीं मिल रहा है।
खिलाड़ियों के प्रति यहाँ के अधिकारी, कोचेज और फैसिलिटी के सदस्यों को देश की व्यवस्थाओं से कुछ उम्मीदें हैं।
एबल स्पोर्ट्स के लिए यदि किसी गांव का बच्चा किसी ग्राउंड पे खेलता है तो वो मनरेगा का ग्राउंड है, सरकार द्वारा दिया। यदि वो वॉलीबॉल से खेल रहा है तो वो वॉलीबॉल का उपकरण भी मनरेगा द्वारा, कलेक्टर द्वारा दिया हुआ है, बीडीओ द्वारा दिया हुआ है, पंचायत द्वारा दिया हुआ है, समिति प्रेसिडेंट द्वारा दिया हुआ है, सरपंच द्वारा दिया हुआ है, जो कि फंडिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा की गई। इसी तरीके से डिसेबल के भी लिए होना चाहिए, न कि यहाँ आने के बाद सिर्फ हीरो बनने के बाद उनको हम आ, आ, सुविधा दे या पुरस्कार दे।
Para athletes के बारे में मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाह रहा हूँ कि इन्हें अभी तक वो स्टेज, वो प्लेटफार्म नहीं मिला है जो अन्य खिलाड़ियों को अन्य गेम्स में मिला है। क्रिकेट में जो एक्सपोजर है, कबड्डी में जो एक्सपोजर मिल रहा है, हॉकी में जो एक्सपोजर मिल रहा है और अदर गेम्स में जो एक्सपोजर मिल रहा है, वो एक्सपोजर इन्हें नहीं मिल पा रहा है।
जो भी मान लो किसी के साथ कोई दुर्घटना हो जाती है, खिलाड़ी के भी काफ़ी साथ दुर्घटना हो जाती है, है हमारे पैरा में काफ़ी ऐसे, तो उनको गवर्नमेंट ने थोड़ा और फैसिलिटी प्रोवाइड करानी चाहिए। वैसे बहुत फैसिलिटी पहले के मुकाबले तो बहुत है, लेकिन और थोड़ा उसमें सुधार की आवश्यकता है।
मैं मानता हूँ इंडिया में जो पैरा स्पोर्ट्स का जो फ्यूचर है वो बहुत ही अच्छा है। आने वाले टाइम में जैसे खास करके जो रियो पैरालंपिक्स है उसमें मैं मानता हूँ हमारे पाँच या छः मेडल तो हंड्रेड परसेंट आएंगे।
इंडिया जैसे कंट्री में पैरा स्पोर्ट्स को बहुत फ्यूचर है। मेरे ख्याल से इंडिया का टीम पंद्रह होगा, मैक्सिमम पंद्रह एथलेटिक्स में, इसमें पाँच मेडल तक आ सकती है।
अगर आप सही अर्थ में पैरा को आगे ले जाना चाहते हो तो जिस तरह से यहाँ पे SAI में एकेडमी है, तो ऐसे एकेडमी में ऐसे अच्छे अच्छे लोगों को, जैसे महाकुंभ में अच्छे प्लेयर्स को निकाला जाता है, उसको भी इस एकेडमी में लाए और उनको भी ट्रेनिंग दिया जाए। मैं मानती हूँ कि आज जो मेडल्स आ रहे हैं उससे कई ज़्यादा मेडल्स इंडिया का आएगा बाहर।